हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप सब लोग? उम्मीद करता हूं काफ़ी अच्छे होंगे। तो दोस्तों, क्रिस्टल इंटीग्रेटेड सर्विसेज का जो आईपीओ है अभी ओपन है, मतलब हाल ही में, आज तो छुट्टी है पर अभी ओपन है ये आईपीओ, क्योंकि इसकी लास्ट डेट जो है वो है 18 मार्च, मतलब मंडे को। मंडे को ये क्लोज हो जाएगा। तो 18 मार्च को लास्ट डेट है। तो इस आईपीओ पर हमारा फाइनल डिसीजन क्या है, क्या इस आईपीओ में अप्लाई करना चाहिए नहीं करना चाहिए, वो हम जानेंगे इस वीडियो के अंदर। उसके अलावा दोस्तों बाकी सारे जो आईपीओ हैं उनका लेटेस्ट ग्रे मार्केट का प्रीमियम भी जानेंगे, जैसे पॉपुलर व्हीकल्स का आईपीओ अभी ओपन है। उसके अलावा अपकमिंग SME IPOs में किसकी डिमांड सबसे ज्यादा अभी चल रही है, मतलब जीएमपी किसकी ज्यादा चल रही है, वो भी हम जानेंगे। और नए अपकमिंग मेन लाइन आईपीओस कौन कौन से हो सकते हैं वो भी हम जानेंगे इस वीडियो के अंदर। तो वीडियो शुरू करने से पहले दोस्तों Telegram, Instagram और Free में डीमेट अकाउंट सबकी लिंक डिस्क्रिप्शन के अंदर आपको मिल जाएगी। तो 18 मार्च को लास्ट डेट है। अभी अगर बात करें लिस्टिंग गेंस के हिसाब से, सबसे पहले बात करते हैं लिस्टिंग गेंस के हिसाब से। तो इसके लिए क्या है कि हमें इसकी जीएमपी देखनी पड़ेगी, सब्सक्रिप्शन कितना मिला है, एंकर लिस्ट वगैरह, ये तीनों ही चीज़ें हम देख लेते हैं। तो जीएमपी देखिए, वैसे तो एक अंदाज़ा ही है, इसको अंदाज़ा मानकर चलना है, पर थोड़ा बहुत हमें अंदाज़ा हो जाएगा इससे भी। और जीएमपी ऊपर नीचे होती रहती है, मान लो डिमांड ज़्यादा होती है तो ऊपर हो जाएगी, डिमांड कम होगी तो नीचे हो जाएगी, इस तरह से होता है। अभी जीएमपी चल रही है पचास रुपये पर शेयर, बीस शेयर्स का लॉट है, हज़ार रुपये जैसा एक लॉट पर फायदा देखने को मिल रहा है। परसेंटेज वाइज सात, मतलब सेवन परसेंट जैसा ग्रे मार्केट का प्रीमियम है, मतलब दस परसेंट से भी कम है। हमारा मिनिमम जो क्राइटेरिया रहता है, मतलब पर्सनली जो मैं क्राइटेरिया रखता हूँ कि बीस परसेंट तक हो तो थोड़ा सेफ है, क्योंकि ऐसी कंडीशन आ जाए मार्केट, अभी जैसे वॉलेटाइल कंडीशन आई, एकदम market mid cap small cap stocks down हो जाए हो गए थे और पूरा मार्केट अभी डाउन चला गया था चार पांच दिन। तो उस कंडीशन में क्या है कि जीएमपी अगर और गिरती है तो थोड़ा बहुत हमें मार्जिन लेके चल सकते हैं कि बीस परसेंट के कारण। अगर बीस परसेंट से कम है तो और ज़्यादा डाउन हो जाएगी, तो ये थोड़ा नुकसानदायक हो सकता है, इसीलिए अभी ओवरऑल डिमांड कम चल रही है। फिर बात करें इसकी एंकर लिस्ट की, एंकर लिस्ट भी कोई खास नहीं आई है, बोफा सिक्योरिटीज, क्वांट म्यूचुअल फंड जैसे नाम शामिल है, उसके अलावा कोई ज़्यादा बड़े नाम नहीं है, तो ठीक ठाक इसकी एंकर लिस्ट कह सकते हैं। फिर बात करें इसके सब्सक्रिप्शन की, तो सब्सक्रिप्शन अभी दो दिन तक ये अंडर सब्सक्राइब है, पॉइंट सेवन टू टाइम्स ही अभी तक सब्सक्राइब हुआ है। मतलब एनआईआई पोर्शन को छोड़े, एनआईआई पोर्शन फुल्ली सब्सक्राइब हो चुका है, पर उसमें भी ज़्यादा सब्सक्रिप्शन नहीं है, एक गुना से ऊपर ही सब्सक्रिप्शन है। क्यूआईबी पोर्शन, रिटेल पोर्शन अभी तक अंडर सब्सक्राइब है। जनरली क्यूआईबी तो आखिरी दिन ही सब्सक्राइब करते हैं। तो अभी ओवरऑल डिमांड जो है अभी दो दिन तक ऐसा नजर आ रहा है कम है, तो भाई लिस्टिंग गेंस के हिसाब से अप्लाई करना चाहते हैं तो थोड़ा बहुत रिस्क है, ठीक है। बट फिर भी अगर आप रिस्क लेना चाहते हैं कि भाई मैं तो रिस्क लेना चाहता हूं, तो तीसरे दिन क्या कीजिए, अठारह तारीख को आप दो ढाई बजे के आसपास क्यूआईबीज का सब्सक्रिप्शन देखिए। क्यूआईबीज के सब्सक्रिप्शन से आपको पता चलेगा कि भाई अगर क्यूआईबीज बम्पर सब्सक्राइब करते हैं, जमकर पैसा लगाते हैं, तो थोड़ा बहुत हमें लिस्टिंग गेंस मिलने की उम्मीद नजर आ सकती है। बाकी ओवरऑल अभी ज़्यादा उम्मीद नहीं है, रिस्क ज़्यादा नजर आ रहा है। पर्सनली मैं मेरी तरफ से कोई डिसीजन नहीं दे रहा हूं अप्लाई करने का नहीं करने का, आप अपनी रिस्क और अपना एनालिसिस लगा के ही कोई डिसीजन लीजिएगा। आप लोग क्या करेंगे, लिस्टिंग इसके हिसाब से अप्लाई करेंगे नहीं करेंगे, वो कमेंट करके बता दीजिएगा। फिर बात करें लॉन्ग टर्म के हिसाब से, तो लॉन्ग टर्म के हिसाब से देखने के लिए क्या है कि हमें इसका पॉजिटिव्स और नेगेटिव्स दोनों ही देखने पड़ेंगे। तो अगर दो, दोस्तों इसका अगर सेक्टर देखें, सर्विस सेक्टर मैन पावर प्रोवाइड करवाती है, मतलब अलग अलग जगह कहीं स्टाफ वगैरह चाहिए होते हैं, सिक्योरिटी गार्ड चाहिए होते हैं, तो ये प्रोवाइड करवाती है। काम बढ़िया है, डिमांडिंग काम भी है, मतलब डिमांड है इसके अंदर, और ऐसा काम है मतलब इसके अंदर कंपटीशन भी इतना ही ज़्यादा है, क्योंकि मैन पावर सप्लाई करना मतलब अभी ज़्यादा बड़ी बात नहीं है। कोई भी अगर मैनेजर की पद पे रहा हुआ हो या मतलब थोड़ा बहुत एफर्ट लगा ले तो मैन पावर की व्यवस्था हो सकती है, तो ऐसी बात है, ठीक है। इसके अंदर कंपटीशन भी उतना ही है, पर ये काम डिमांडिंग भी है, ठीक है। सेक्टर तो डिमांडिंग है भाई, इसके अंदर पैसा तो है बिजनेस वाइज देखें, पर अगर इसके शेयर्स देखें, पिछले जो भी इसके शेयर्स थे, इसके पीयर कंपटीटर जैसे एस आई एस है और अपडेटर सर्विस का आईपीओ आया था, तो उनके अगर शेयर्स का पैटर्न मैंने देखा, मतलब मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि भाई अप्लाई करना नहीं है, पर मैं आपको बता रहा हूँ कि मैंने पैटर्न देखा जो उसका पास्ट, तो उनमें क्या है कि शेयर्स ने अच्छा रिटर्न बना के दिया, ऐसा ग्राफ चल रहा था, अच्छा रिटर्न बना के दिया, फिर डाउन हो गए, वापस नीचे आ गए। तो मतलब कंटिन्यूस ग्रोथ हमें नहीं देखने को मिली। अभी जितने भी अभी शेयर्स लिस्टेड है इस टाइप के मैंने देखे, अपडेटर सर्विस, एस आई एस, सब में इसी तरह का पैटर्न, चढ़े फिर नीचे आ गए। तो मतलब कुछ ऐसे सेक्टर हो ना कि भाई जिसमें कंटिन्यूस ग्रोथ देखने को मिले तो थोड़ा हमें शांति हो, तो हम भी सोचें कि भाई अप्लाई करें। तो अभी थोड़ा उनके अंदर भी ऐसा रिस्क नजर आ रहा है, इसीलिए जो सेक्टर है शेयर वाइज तो वो थोड़ा सा अट्रैक्टिव नजर नहीं आ रहा है। पर्सनली मैं, मुझे जो फील हुआ मैं आपको बता रहा हूँ। अगर फाइनेंशियली देखें तो रेवेन्यू और प्रॉफिट के अंदर ग्रोथ है, ठीक है, हालांकि प्रॉफिट मार्जिन तो कम है पर प्रॉफिट रेवेन्यू के अंदर ग्रोथ है, पर उसी के साथ साथ डेट भी इसके ऊपर ज़्यादा है, मतलब पॉइंट फाइव एट का इसका डेट टू इक्विटी रेशियो निकल कर आता है। हालांकि एक से तो कम है पर डेट टू इक्विटी रेशियो ज़्यादा है, ठीक है। बाकी आईपीओ के पैसे से जो कुछ 10 करोड़ रुपए इसकी उधारी चुकाने के अंदर काम आएंगे, उसके बाद भी करीब करीब 93 करोड़ रुपीस की उधारी रह जाएगी। ये थोड़ा सा और नेगेटिव पॉइंट लगा। फिर इसके अलावा इसकी आरओई और आरओसी कम है, तो ये भी थोड़ा सा नेगेटिव पॉइंट है। फिर दोस्तों वैल्यूएशन ज़्यादा सस्ती नहीं है। बात करें एस आई एस इसके अंदर सबसे बड़ी कंपनी है, एस आई एस सिक्योरिटीज ने आप नाम सुना होगा, वो इसके अंदर सबसे बड़ी कंपनी है रेवेन्यू के मामले में, और अपडेटर सर्विस उनसे तो सस्ती वैल्यूएशंस है, पर एस आई एस से महंगी है। मुझे लगता है कि एस आई एस से भी सस्ती वैल्यूएशंस करनी चाहिए थी इनको, तो उससे महंगी वैल्यूएशंस थोड़ा सा नेगेटिव पॉइंट लगा मुझे। ओवरऑल वैल्यूएशंस ज़्यादा सस्ती नहीं है। बाकी इसके अंदर कुछ अच्छी बात है कि प्रमोटर्स वगैरह इसके अच्छे हैं, मतलब मैंने आपको बताया कि पर्सनली अगर सेक्टर वाइज देखें तो सेक्टर अच्छा है, बाकी कंपनी का काम वगैरह बढ़िया है, रेपुटेशन वगैरह ठीक है। पर्सनली मैं ज़्यादा इंटरेस्टेड इसीलिए नहीं हूँ क्योंकि थोड़े से नेगेटिव ज़्यादा नज़र आ रहे हैं मुझे इस आईपीओ के अंदर, मतलब ज़्यादा ऐसा अट्रैक्टिव आईपीओ नज़र नहीं आ रहा है। और आपको कैसा ये आईपीओ नज़र आ रहा है वो मुझे कमेंट करके बता दीजिएगा, आप अप्लाई करेंगे नहीं करेंगे। बाकी अभी क्या है कि लास्ट कुछ आईपीओज मैंने देखे, मतलब सबकी लिस्टिंग नेगेटिव देखने को मिली, अच्छे अच्छे आईपीओज। उसका कारण था मार्केट वॉलेटाइल था, मार्केट काफ़ी ज़्यादा डाउन चला गया। मार्केट में अभी सेंटिमेंट आईपीओज को लेकर इतना अच्छा नहीं है, इस कारण पर्सनली मेरा अभी इरादा नहीं है। आप लोग क्या करेंगे, अप्लाई करेंगे नहीं करेंगे, करेंगे तो लिस्टिंग गेंस के हिसाब से, लॉन्ग टर्म के हिसाब से कमेंट करके बता दीजिएगा। और वीडियो से हेल्प हुई है तो वीडियो को एक लाइक जरूर करें। और दोस्तों मेरी तरफ से कोई भी अप्लाई करने नहीं करने का डिसीजन नहीं है। फिर दोस्तों पॉपुलर व्हीकल्स का आईपीओ 19 तारीख को इसकी लिस्टिंग है, इसकी जीएमपी अभी जीरो बता रही है, मतलब ग्रे मार्केट के अंदर भी इसका डिमांड नहीं चल रही है। और ये 19 मार्च को लिस्ट हो जाएगा, इसकी लिस्टिंग डे स्ट्रेटजी पर मैं आपको वीडियो दे दूंगा। फिर दोस्तों बात करें SME IPOs की, मतलब उनके अंदर भी किसी की भी खास डिमांड नहीं है, मतलब ऐसा कोई भी आईपीओ नहीं है जिसकी डिमांड 70-80% या उससे भी ज़्यादा हो। तो अभी कोई भी ऐसा आईपीओ नहीं चल रहा है। मैंने आपको बताया जैसा कि भाई आईपीओ सेंटीमेंट अभी थोड़ा बिगड़ा हुआ है, मतलब मार्केट में डिमांड थोड़ी कम हो रखी है। हाँ, मार्केट चढ़ेगा वापस, फिर आईपीओ की अच्छी डिमांड देखने को मिल सकती है। और एक और चीज़, लोकसभा चुनाव की मतलब डेट्स वगैरह अनाउंस हो गई है। 19 अप्रैल से लेकर 25 मई तक ये चुनाव चलेगा, अलग अलग फेज के अंदर, लगभग डेढ़ महीने जैसा ये पूरा चुनाव चलेगा। उसके अलावा 4 जून को रिजल्ट भी आने वाला है, तो मतलब काफ़ी बढ़िया बात है। इससे क्या है कि असमंजस थोड़ा दूर होगा। वैसे ये है कि मार्केट के लिए थोड़ा असमंजस रहेगा भाई, सरकारें क्या है कि चेंज होती है ना भाई, अभी तो ऐसा लग रहा है कि भाई बीजेपी सरकार आने की संभावना है, पर मान लो कोई और सरकार आ जाए तो लोगों के मन में असमंजस रहता है। जो एज ए इन्वेस्टर्स अगर देखें, बड़े जो इन्वेस्टर्स जो ज़्यादा पैसा लगाते हैं उनके मन में असमंजस रहता है, ताकि क्या कि एक बार सरकार बन जाए उसके बाद क्या है कि वो लोग आराम से इन्वेस्ट करते हैं कि भाई हाँ ये सरकार रहेगी, उनकी नीतियाँ ये रहेगी, उस हिसाब से इन्वेस्ट करते हैं। तो अभी थोड़ा बहुत मुझे लगता है असमंजस रहना चाहिए जब तक ये चुनाव चल रहा है। तो हो सकता है मार्केट और वॉलेटाइल हमें देखने को मिले, ऊपर नीचे ऊपर नीचे काफ़ी देखने को मिल सकता है चुनावों के कारण। फिर दोस्तों Upcoming IPOs कौन कौन से हो सकते हैं, तो देखिए अभी तो किसी की भी पर्टिकुलर डेट तो अनाउंस हुई नहीं है कि भाई ये आईपीओ हो सकता है, ऐसी किसी की भी डेट अनाउंस नहीं हुई है। पर इस साल जो आईपीओज आने वाले थे, जिसके अंदर कुछ मेन आईपीओज जैसे ओला का आईपीओ आने वाला था, इलेक्ट्रिक व्हीकल, इलेक्ट्रिक स्कूटर वगैरह वो बनाता है, दूसरा ओयो का आईपीओ आने वाला था, ऐसे काफ़ी सारे आईपीओ जो मतलब बहुत चर्चा में रह चुके हैं आईपीओ, ये आईपीओज आने वाले थे। तो अभी तक इनकी भी कोई मतलब खबर नहीं है। उसके अलावा नावी टेक्नोलॉजीज़ है, गो डिजिट है, ऐसे काफ़ी सारे आईपीओज अभी लाइन के अंदर हैं पर अभी तक आए नहीं हैं। और अभी टाटा सन्स का आईपीओ मतलब लेके आने वाले थे, पर उसके बाद क्या है कि वापस शायद कैंसिल भी कर दिया। तो अभी कुछ नए जो बड़े Upcoming IPOs हैं उनको लेकर ज़्यादा अभी खबर नहीं आ रही है। उसके अलावा अभी कुछ छोटे आई मोटे आईपीओज उनकी भी खबर नहीं है, मतलब डेट्स वगैरह अभी तक अनाउंस नहीं हुई है। और मुझे लगता है असमंजस का अभी माहौल है, तो हो सकता है होली वगैरह के बाद हमें अप्रैल के अंदर नए आईपीओज देखने को मिले, या हो सकता है चुनावों के कारण थोड़ा असमंजस ज़्यादा रहे, मार्केट वॉलेटाइल अगर ज़्यादा रहे तो हो सकता है अप्रैल महीने के अंदर कम आईपीओज देखने को मिले, ऐसा भी हो सकता है।
आपको क्या लगता है कि भाई ये चुनाव के माहौल में आईपीओ आएंगे नहीं आएंगे, वो मुझे कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। तो दोस्तों ये थे सारे आज के अपडेट्स। उम्मीद करता हूँ हमारा वीडियो, हमारी जानकारी आपको काफ़ी पसंद आई होगी और हेल्पफुल रही होगी। हेल्पफुल रही है तो वीडियो को लाइक जरूर करें, चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो के अंदर। और दोस्तों मेरी तरफ से किसी भी आईपीओ में अप्लाई करने या नहीं करने का डिसीजन नहीं है। जो भी आप डिसीजन बनाएं अपनी रिस्क और अपना एनालिसिस लगा के बनाएं।